नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल 100 प्रतिशत Homesolution tips चैनल में। आशा है आप सब ठीक होंगे। दोस्तों, हमारा भारत देश प्रकृति का खजाना है। हमारे देश में अनेक प्रकार के पेड़ पौधे और वनौषधियाँ पाई जाती है, जो अनेक गुणों से भरपूर होती है। दोस्तों, आज जो हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं ये बहुत ही खास है, क्योंकि आज हम आपको गुलर के ऐसे ऐसे फायदे आपको बताएंगे कि आप इसे जानकर दंग रह जाएंगे। दोस्तों, हमारे भारतवर्ष में अनेक प्रकार के पेड़ पौधे और चमत्कारिक जड़ी बूटियाँ पाई जाती है। ये पेड़ पौधे हमारे आसपास में ही होते हैं, लेकिन इसकी जानकारी न होने के कारण हम इसे बेकार समझ लेते हैं। दोस्तों, अगर आपको एक भी पेड़ पौधे की जानकारी मिल गई तो यकीन मानिए डॉक्टर के पास जाने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इसका उपयोग करना हमारे लिए प्योर नेचुरल होता है, हर्बल होता है, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता और हमारे शरीर में इसकी ही ज़रूरत होती है शरीर को नेचुरल और हेल्थी बनाए रखने में। गुलर के पेड़ को तो आपने अवश्य ही देखा होगा, अगर नहीं देखा हो तो हमारे वीडियो में देख लीजिए। स्क्रीन पर जो आप पेड़ देख रहे हैं ये गुलर का पेड़ है। इसकी पहचान करना भी बिल्कुल सरल और आसान है, क्योंकि इस पेड़ पर जो फल लगते हैं ये कांड पर लगते हैं। दोस्तों, इस पेड़ को गुलर के नाम से जाना जाता है। भारत की अनेक भाषाओं में इसे अलग-अलग नाम से जाना जाता है, क्योंकि हमारे विशाल देश में कई प्रकार की भाषाएं बोली जाती है। आपके क्षेत्र में इस गुलर के पेड़ को किस नाम से जानते हैं ये ज़रूर बताएं और कमेंट्स में लिखें। Ficus racemosa ये इसका वानस्पतिक नाम है, यानी लैटिन नाम। ये आपको पूरे भारत में कहीं भी आसानी से देखने को मिल जाएगा। गुलर की किसी भी शाखा या पत्ते को तोड़ने पर अंदर से दूध निकलता है। दोस्तों, ये दूध जहरीला नहीं होता, बल्कि कई प्रकार की बीमारियों को ठीक करता है। हम आगे बताएंगे कि इसका दूध का उपयोग आप किस प्रकार से कर सकते हैं। दोस्तों, पुरुषों में होने वाली कमजोरी, धातु क्षीणता, स्वप्न दोष आदि विकारों को ये नष्ट करता है। दोस्तों, किसी भी प्रकार का घाव लग गया हो या पुराना घाव हो, गुलर के दूध को उस पर लगाने से घाव ठीक होता है। ये आदमी को वीर्यवान और शक्तिवान बनाता है, कमजोरी को दूर करता है और संतान प्राप्ति के योग्य बनाता है। इसके बारे में हम आगे जानते हैं, लेकिन इसके अलावा भी इसके और फायदे हैं जो आप इस वीडियो में जान सकते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करें और इस जानकारी को अपने दोस्तों तथा मित्रों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि हम जो आपको जानकारी देने जा रहे हैं ये सभी के लिए उपयोगी है और इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। बहुत ही मूल्यवान जड़ी बूटी के बारे में हम आपको बताएंगे। अगर किसी के चेहरे पर घाव हो या फोड़े फुंसी हो तो इसको दूर करने के लिए गुलर के दूध के साथ बावची के जो काले काले बीज आते हैं उसको पीस लीजिए और एक पेस्ट बनाए तथा चेहरे पर लगाए। तीन से चार दिनों तक ये प्रयोग करने से चेहरा खिल जाएगा। दोस्तों, गुलर का फल औषधीय गुणों से भरपूर होता है, कई प्रकार की बीमारियों को दूर करता है और ये पवित्र भी होता है।
यज्ञ में तथा हवन कार्य में इसकी लकड़ी का उपयोग होता है। दोस्तों, गुलर का फल औषधीय गुणों से भरपूर होता है, कई प्रकार की बीमारियों को दूर करता है और ये पवित्र भी होता है। यज्ञ में तथा हवन कार्य में इसकी लकड़ी का उपयोग होता है। शास्त्रों में तो यहाँ तक लिखा गया है कि अगर कोई व्यक्ति अपने जीवन काल के दौरान सिर्फ एक गुलर का पेड़ लगाता है तो सौ अश्वमेघ यज्ञ करने से जो पुण्य फल की प्राप्ति होती है उसके बराबर उसे पुण्य मिलता है। गुलर का पेड़ तांत्रिक प्रयोगों में भी बहुत ही उपयोगी होता है और ये शुक्र ग्रह के दोषों को दूर करता है। दोस्तों, आइए जानते हैं बवासीर रोग में इसका उपयोग कैसे करें। बवासीर अगर किसी को है, खून आ रहा है तो गुलर के दूध की 10 से 20 बूंदों को पानी में मिलाकर पी जाइए। बस तीन से चार दिन ये प्रयोग करें, बवासीर में खून आना बंद हो जाएगा और बवासीर में आराम मिलेगा। लेकिन ध्यान रहे, इस प्रयोग को दौरान आपको घी का ज़्यादा से ज़्यादा खाने में इस्तेमाल करना है। दोस्तों, गुलर की खास बात यह है कि ये शरीर में किसी भी प्रकार के रक्तस्राव को बंद करता है, चाहे किसी भी प्रकार से रक्तस्राव हो, खूनी बवासीर हो या मासिक धर्म की अधिकता, नाक से खून बहता हो या पेशाब के साथ खून आता हो, इसका बहुत सरल प्रयोग है। गुलर के दो से तीन पक्के फलों को चीनी या खांड के साथ दिन में तीन बार खाए, तुरंत ही इसमें आराम मिलेगा। दोस्तों, हमारे भारतीय आयुर्वेदिक चिकित्सकों ने गुलर को गर्भस्थापक कहा है, यानी ये गर्भ की रक्षा करता है, गर्भ को स्थिर करता है। इसके लिए 30 ग्राम गुलर की जड़ की छाल को पानी में उबालकर इसका काढ़ा बनाए और नियमित रूप से तीन महीने तक लगातार सुबह शाम सेवन कराए। इस प्रयोग करने से गर्भ की रक्षा होती है, गर्भ स्थिर रहता है। इसके अलावा प्रेगनेंसी के दौरान महिलाओं को दूध के साथ इसकी कोमल कोमल कोपलों को भी खाना चाहिए, इससे भी गर्भ की रक्षा होती है। दोस्तों, आपने देखा होगा कि गुलर के पत्तों पर छोटे-छोटे अक्सर दाने हो जाते हैं। ये दाने भी बेकार नहीं है, इसको इकट्ठा करें और मिर्ची के साथ मिलाकर पाउडर बनाए। अब जब कभी भी आपको गर्मी के कारण मुंह में छाले पड़ जाए तब इस पाउडर का इस्तेमाल करें। दो से तीन दिनों तक इसका पानी के साथ इस्तेमाल करने से मुंह के छाले ठीक हो जाते हैं। दोस्तों, इस दाने का दूसरा ज़बरदस्त प्रयोग है। अगर आप इस दाने को इकट्ठा करके दही के साथ पीस कर शहद के साथ खाते हैं तो जो गंडमाला में सूजन हो जाती है गले पर, ये दूर होती है। दोस्तों, गुलर के दूध का एक और फ़ायदा मैं आपको बताता हूँ। अगर किसी को मान लीजिए दस्त हो गया है तो उसे गुलर के दूध की पाँच से छः बूंदें बतासे ऊपर डालकर उसको खिला दीजिए दिन में तीन बार, दस्त ठीक हो जाएगा। अगर किसी को गर्मी के कारण दस्त हो गया हो या चाहे किसी भी प्रकार से हुआ हो तो गुलर की जड़ ले लीजिए और इसके साथ गुलर के फल दोनों को पीसकर दिन में दो तीन बार खिला दीजिए, दस्त ठीक हो जाएगा। दोस्तों, अगर किसी को पेट में दर्द रहता हो, गैस बनी रहती हो तो गुलर के फलों का पाउडर बनाकर एक एक चम्मच की मात्रा में पानी के साथ खाए, बहुत जल्दी ही गैस की समस्या भी ठीक होती है। दोस्तों, महिलाओं में अक्सर सफ़ेद पानी की समस्या हो जाती है जिसे ल्यूकोरिया कहा जाता है।
अगर किसी महिलाओं को ये समस्या है तो गुलर का पाँच से दस ग्राम रस निकाले, इसमें मिश्री मिलाकर सुबह शाम तीन से चार दिनों तक पिए। बहुत जल्दी ही सफ़ेद पानी की समस्या ठीक होती है। इसके अलावा जिन महिलाओं को मासिक धर्म ठीक से ना आ रहा हो, अधिक ब्लीडिंग हो रहा हो तो इसके लिए गुलर के ताजी छाल 10 से 15 ग्राम की मात्रा में ले लीजिए। इसे कूट पीस कर 250 ग्राम पानी में पकाए। अब ये पानी पकते पकते जब आधा से भी कम रहे तब छान कर ठंडा होने के बाद उसमें अपनी इच्छा के अनुसार मिश्री मिलाए और डेढ़ ग्राम जीरा मिलाकर पी जाए। इसको करने से मासिक धर्म की गड़बड़ी दूर होती है और मासिक धर्म ठीक से होने लगता है। दोस्तों, शारीरिक कमजोरी को दूर करने के लिए, यौन समस्याओं को दूर करने के लिए और शरीर की दुर्बलता को मिटाने के लिए गुलर एक सबसे बड़ी रामबाण जड़ी बूटी है। ये शरीर की सभी प्रकार की कमजोरी और दुर्बलता को नष्ट करता है, नपुंसकता मिटाता है। इसके लिए इसका प्रयोग बिल्कुल आसान और सरल है। आपको करना यह है कि विदारी कंद का चूर्ण और गुलर के फलों का चूर्ण दोनों को समान मात्रा में लेना है। अब इसमें से आपको पाँच से सात ग्राम की मात्रा में ये पाउडर लेना है और मिश्री वाले गर्म दूध के साथ या उसमें थोड़ा सा घी मिलाकर रोज़ सुबह शाम पीना है। ये प्रयोग सभी प्रकार की दुर्बलता नष्ट करता है और यौन शक्ति बढ़ाता है तथा कामोत्तेजना और स्टेमिना बढ़ाता है। दोस्तों, साठ से सत्तर साल वाले व्यक्ति भी अगर ये प्रयोग आजमाती है तो बुढ़ापा का एहसास नहीं होता और शरीर में नई ताकत तथा ऊर्जा बढ़ जाता है। तो दोस्तों, ये थी हमारे आसपास में होने वाले गुलर वृक्ष की जानकारी। इसका ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठाए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं ऐसे ही एक नई और महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के अगली वीडियो में।